हे दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं आलूबड़ा एकदम बिल्कुल इजी रेसिपी से। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो देखिए को दोस्तों, यहाँ पे है आलू मैंने बॉईल कर लिए हैं और इनको थोड़ा सा कर लिया है ठंडा। यहाँ पे ली है मैंने दो प्याज और थोड़ी सी ली है हरी मिर्च और साथ में मैं अभी ठंड के दिनों में डालने वाली हूँ बहुत सारी मटर। मटर आती है तो अलग ही टेस्ट लगता है दोस्तों खाने में।
यहाँ पे ये बॉयल आलू मेरे रखे हुए हैं और यहाँ पे मैं मिक्स कर रही हूँ बेसन तो दही बड़े, आलू बड़े के लिए। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बॉयल में बेसन, कम से कम एक कटोरी मान के चलिए। अकॉर्डिंग टू आलू मिक्सचर जो भी हमारा तैयार होगा उसको हमें डिप करना होगा। तो इसमें मैंने एक कटोरी ले लिया है बेसन और आधा कटोरी से थोड़ा सा कम मान के चलिए मैंने लिया है सूजी। सूजी आप मीडियम जो मोटी वाली होती है या फिर बारीक वाली, कोई भी यूज कर सकते हो। सूजी मिक्स करने के बाद इसमें क्या थोड़ा सा क्रंचीनेस आ जाता है सूजी से। तो यहाँ पे गाइस मैंने डाली है क्रश करके थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन को हमेशा क्रश करके डाला कीजिए, हाथों से थोड़ा सा मीड़ के। फिर मैं डालने वाली हूँ इसमें सौंफ एक चम्मच की समथिंग। तो यहाँ पे मैंने टेस्ट के लिए डाली है सौंफ और साथ में ही अब मैं इसमें थोड़ा सा मसाला मिक्स करने वाली हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने ली है थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा लिया है मैंने धनिया और थोड़ा सा इसमें डाला है Garam masala. बस इतना मेरा इसमें मिक्सचर में डाल दिया है सामान। और यहाँ पे अभी मैंने ले लिया है पानी मिक्सचर को घोलने के लिए और अभी बस मैं मिक्सचर को कर रही हूँ घोलना स्टार्ट। तो पानी में मैंने मिक्सचर को हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, मतलब इतना रखना है जैसे हम पकौड़ी बनाते हैं उसी टाइप का मिक्सचर हमें रखना है, जिससे कि आलू में अच्छे से मिक्सचर है ना ऐड हो जाए और ज़्यादा पतला भी ना रहे। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच पोहा मसाला, जिससे कि जो मिक्सचर है ना थोड़ा सा खट्टा और थोड़ा सा तीखानेस इसमें रहता है। और साथ में मैंने यहाँ डाला है एक चम्मच नमक वाइट वाला। अभी मैंने इसमें काला नमक ऐड नहीं किया है, काला नमक हम मिक्सचर में ही ऐड कर देंगे जो हमारा आलूओं का मिक्सचर होगा। तो गाइस ये मेरा जो मिक्सचर है बेसन का और रवे का वो मैं घुल के हो गया है लगभग तैयार। इसको मैंने अच्छी तरह से एक ही टर्म्स में फेंट लिया है। तो गाइज़ यहाँ पे मेरे आलू हैं जो कि मैं इनको कुचल रही हूँ। तो हमें मतलब मिक्स करने के लिए कोई भी आप ऐसे फ्लैट नीचे से तरी वाला बर्तन ले लीजिए और उससे आराम से आप अपने आलूओं को कुचल सकते हैं, मिक्सचर बना सकते हैं। तो मैं तो अपनी देसी जुगाड़ लगाती हूँ गाइज़, आप लोग कैसे करते हैं वो आप लोग देख लीजिए। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज ली थी और हरी मिर्च ली थी, उनको कट करके इसमें लंबा लंबा मिक्स कर लिया और साथ में इसमें डालने वाली हूँ मैं मटर वगैरह सब मैंने इसमें अभी मिक्स कर दी है। तो यहाँ पे मैं सेम मसाला यूज कर रही हूँ, पोहा मसाला और थोड़ा सा क्या बोलते हैं मैंने डाला है सौंफ। और यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ ये थोड़ी सी मैं Garam masala और लाल मिर्च यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी, क्योंकि बच्चों के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा स्पाइसी नहीं करूँगी। हरी मिर्च भी ऑलरेडी इसमें डली हुई है, हल्दी, Garam masala वगैरह मैंने सब कुछ इसमें मिक्स कर लिया है दोस्तों। और बस अभी यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें डाला है टेस्ट बढ़ाने के लिए पास्ता मसाला, जो मेरे पास खुला पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा मिक्स कर दूँ, टेस्ट अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने पास्ता मसाले को भी मिक्स कर लिया है और बस इन सबको अच्छे से मिक्सचर बना मिक्सचर बना के मैंने रख दिया है बिल्कुल बढ़िया तरीके से। अभी इसमें एक चीज़ की कमी रह गई है जो शायद मैं भूल गई हूँ दोस्तों, तो यहाँ मैं डालने वाली हूँ कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी का इन चीज़ों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डाल लीजिएगा, अदरवाइज़ ये ऑप्शनल है, आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मैंने इसमें ऐड किया है काला मसाला और वाइट मसाला, वाइट नमक तो ऐड किया ही, साथ में काला नमक भी मैंने इसमें डाला है, तो आप देख लीजिए यहाँ पे। और मैं डाल रही हूँ इसमें चाट मसाला, क्योंकि मेरे पास खटाई नहीं थी, Amchoor पाउडर नहीं था, इसलिए मैंने इसमें चाट मसाला ऐड किया हुआ है। और साथ में किया है दही बड़ा वाला मसाला, रायता मसाला जो होता है ना, वो मैंने इसमें डाला हुआ है। बस मेरा मिक्सचर हो गया तैयार। और साथ में डाली है मैंने लाल वाली देगी मिर्च, जो कि थोड़ा सा लाल कलर देंगी। और बस अपनी कढ़ाई हो गई है तैयार, धनिया मैंने ऐड कर ली और गोल गोल लड्डू इसके बना लिए हैं। अब मैं बस बेसन में देखिए मेरे बेसन की जो क्वांटिटी है किस तरह से कंसिस्टेंसी है गीले होने की, तो मैंने इसमें कढ़ाई में डाल दिया है अपना बड़ा। मेरे बेटे को निकलना था स्कूल जल्दी जल्दी, तो मैंने जल्दी से फ्राई फ्राई किया। आप देख रहे हैं ना, एकदम मस्त बाज़ार वाले लुकिंग में ये मेरा आलू बड़ा बन के हुआ है तैयार। तो सारे मैंने जो बॉल्स हैं इसमें डाल दूँगी और अब मैं फटाफट से इनको कर रही हूँ फ्राई करना स्टार्ट। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हैं मेरे रेसिपी के तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर करना और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली मेरी रेसिपी आपको मिलती रहे। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए मेरी कढ़ाई अच्छी तरह से गर्म हो चुकी है। हमें एकदम हाई फ्लेम पे अपनी कढ़ाई को नहीं रखना है, मीडियम टू लो फ्लेम पे रखेंगे, जिससे कि जो हमारे आलू बड़ा है ना अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। अदरवाइज़ ऊपर ऊपर ये जल जाएंगे और अंदर से थोड़े से नम रहेंगे। तो इसलिए हमें थोड़ा क्रंची सेकने के लिए इनको मीडियम टू लो फ्लेम पे हम सेकेंगे। और आप देख रहे हैं बहुत अच्छा कलर फ्लेवर आया है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।